Hello students, class 10th. I was teaching you the rise of nationalism in Europe. It's a video 10 of the chapter. Germany, can army be architect of the nation? क्या एक सेना जो है एक राष्ट्र का निर्माता हो सकती है, आर्किटेक्ट हो सकती है? क्या सेना राष्ट्र का निर्माण कर सकती है? आफ्टर 1848 की अगर हम बात करें, nationalism in Europe moved away from its association with democracy and revolution कहता है ये। 1848 के बाद जो नेशनलिज्म था यूरोप में, यूरोप के लोग में जो नेशनलिज्म की भावना थी मूव्ड अवे, यानी कि राष्ट्रवाद का जो राष्ट्रवाद था यूरोप में मूव्ड अवे, यानी कि अलगाव हो गया फ्रॉम द एसोसिएशन, यानी कि क्रांति से अलगाव होने लग गया विद डेमोक्रेसी एंड रिवॉल्यूशन। और हम बात करें अगर हम यूरोप में राज्य की जो सत्ता थी को बढ़ाने के लिए पूरे यूरोप में nationalist sentiments were often mobilise, और अक्सर हम देखते थे जो नेशनलिस्ट सेंटिमेंट्स थे, यानी कि जो राष्ट्रवादी भावनाएँ थी, सेंटिमेंट्स माने होता है भावनाएँ, तो राष्ट्रवादी जो भावनाएँ थी ऑफन मोबिलाइज, यानी कि अक्सर उन भावनाओं का इस्तेमाल किया जाता, मोबिलाइज किया जाता था कंजर्वेटिव्स के द्वारा, रूढ़िवादियों के द्वारा राष्ट्रवादी भावना का प्रयोग किया जाता था फॉर प्रमोटिंग स्टेट पावर। किसके लिए? यूरोप में राजनीतिक प्रभुत्व हासिल करने के लिए। एंड अचीविंग पॉलिटिकल डोमिनेशन, एक राजनीतिक प्रभुत्व, डोमिनेशन मीन्स प्रभुत्व, यूरोप में या यूरोप में एक राजनीतिक प्रभुत्व हासिल करने के लिए इन राष्ट्रवादी हम कह सकते हैं भावनाओं का प्रयोग किया जाता था रूढ़िवादियों के द्वारा, जिससे कि वो अपने राज्य में क्या कर सकते, एक राजनीतिक प्रभुत्व हासिल कर सकते थे। यानी कि यूज कर रहे थे रूढ़िवादी लोग राष्ट्रवादी जन भावनाओं का। This can be observe in the process in which Germany and Italy came to be unify. और इसलिए इस प्रक्रिया में देखा जा सकता है कि जो जर्मनी और इटली थे केम टू बी यूनिफाई, वो कैसे आए, एक, एक राष्ट्र राज्य बन गए इटली और जर्मनी। तो ठीक भी था कि जर्मनी और इटली एक यूनिफाइड नेशन स्टेट बन गए। As you have seen nationalist feelings were wide spread. जैसे कि हम जानते हैं जो राष्ट्रवादी भावनाएँ थी, जो नेशनलिस्ट फीलिंग्स थी, वेर वाइड स्प्रेड वो हर जगह फैली हुई थी। यानी कि राष्ट्रवादी भावनाएँ मध्यम वर्गीय जर्मन लोगों में, जो मध्यम वर्गीय जर्मन लोग थे, उनमें काफ़ी फैली हुई थी। Which in 1848 try to unite the different region of German Confederation into nation state और जिसमें क्या किया गया? German who were in 1848 यानी कि उन्होंने 1848 में जर्मन में महासंघ के विभिन्न इलाकों को जोड़कर एक निर्वाचित संसद बना ली कह रहा है। 1848 में ट्राई टू यूनाइट 1848 में उन्होंने सभी अलग अलग क्षेत्रों को एकीकृत करके जर्मन कॉन्फेडरेशन इंटू एक नेशन स्टेट बनाया और govern by a elected parliament यानी कि जर्मन महासंघ ने विभिन्न इलाकों को जोड़कर एक निर्वाचित संसद बनाई और जो राष्ट्र राज्य बनाने का उन्होंने क्या किया? एक प्रयास किया। द लिबरल इनिशिएटिव्स मगर जो राष्ट्रीय निर्माण के उदारवादी पहल जो थी इनिशिएटिव आने होता है पहल। जो उदारवादी हम कह सकते हैं, राष्ट्रीय निर्माण के उदारवादी पहल, राजशाही और फौज की ताकत ने मिलकर दबा दी। जो लिबरल इनिशिएटिव जो उदारवादी जो पहल थी नेशन बिल्डिंग एक राष्ट्र निर्माण करने की however repress by combined force यानी कि जो मिली जुली सेना थी मोनार्च की, यानी राजतंत्र की, राजशाही और फौज की ताकत ने मिलके इन राष्ट्र उदारवादी लोगों की इस पहल को नेस्तनाबूद कर दिया। उनका प्रसा के बड़े और द मिलिट्री सपोर्टेड जो थे, जो सेना के सपोर्टर थे monarchy and the military supporter by large land owners जो बड़े भूस्वामी थे पर्सिया के from then on Prussia took on leadership of the movement for the national unification और इस प्रकार से हम कह सकते हैं उनका प्रसा के बड़े भूस्वामियों ने भी समर्थन किया था। जो प्रसा के बड़े भूस्वामी थे, उन्होंने भी सेना का सपोर्ट किया था। उनके पश्चात प्रसा ने राष्ट्रीय एकीकरण किया। फ्रॉम देन उसके बाद प्रसिया टुक ऑन लीडरशिप प्रसा ने क्या किया? चार संभाला, नेतृत्व संभाला। राष्ट्रीय एकीकरण जो आंदोलन था leadership of movement for national unification के लिए। नेशनल यूनिफिकेशन के लिए प्रसा ने भी बाद में क्या हुआ? मोर्चा संभाला। उसका प्रमुख जो मंत्री था, chief minister Otto von Bismarck, याद रखिएगा, इसलिए प्रसा का जो सेनापति था ओटो वॉन बिस्मार्क वो the architect of process carried out with the help of Prussian army and bureaucracy. Bureaucracy मैंने आपको पहले भी बताया, जो नौकरशाही वर्ग जो होते हैं, बड़े वर्ग, उनको ब्यूरोक्रेसी बोलते हैं। इट मीन्स जो मैंने आपको बताया कि ऑटोमन जो बिस्मार्क था, इस प्रक्रिया का जनक था, मंत्री था ये सेनापति, जिस प्रसा की सेना और नौकरशाही की मदद ली। इसने क्या किया?
With the help of Prussian army Prussian army की मदद से और नौकरशाही की मदद से इसने क्या किया? ऑटोमन ने प्रोसेस कैरी आगे को ये प्रक्रिया अपनाई, इस प्रक्रिया का जनक था वो। और सात वर्ष के दौरान हम कह सकते हैं three war over seven year सात साल के दौरान तीन युद्ध लड़े गए फिर ऑस्ट्रिया, डेनमार्क और फ्रांस से तीन युद्ध में प्रसा की जीत हुई। यानी प्रसा फाइनली प्रसा की जीत हुई ऑस्ट्रिया, डेनमार्क और फ्रांस से। एंडेड इन पर्शियन विक्ट्री यानी कि सात साल में जो तीन युद्ध लड़े गए, उस तीन युद्ध में ऑस्ट्रिया, डेनमार्क और फ्रांस से पर्शिया जीत गया। Completed the process of unification और इस तरीके से क्या हुआ? प्रसा की जीत और एकीकरण की प्रक्रिया पूरी हुई। जनवरी 1871 में पर्शियन किंग जो था, William first was proclaim German emperor. और इस तरह से जब जर्मन प्रसा का एकीकरण हुआ तो जो प्रसा का, पर्शिया का राजकुमार था विलियम फ़र्स्ट, इसने जर्मन एम्परर को सेरेमनी में हेल्ड एट वर्सली, यानी कि उसने वर्साय में एक समारोह में प्रसा के राजा विलियम प्रथम को जर्मनी का सम्राट घोषित कर दिया इसने। यानी कि कहीं ना कहीं जो हम कह सकते हैं बहुत ज़्यादा मदद के बाद पर्शियन राजा ने जर्मन का सम्राट घोषित कर दिया गया था। On the bitterly cold morning और इस तरह से जो 18 जनवरी को 1781 में बहुत ठंड थी सुबह, जर्मन राज्यों के सेना के प्रतिनिधि और मंत्री ऑटोमन बिस्मार्क जो थे, यानी कि जर्मन राज्यों के जो रिप्रेजेंटेटिव थे, प्रतिनिधि थे अब आर्मी के, वो क्या थे? Important Prussian minister including the chief ministers. तो हम कह सकते हैं कि ऑन बिटरली में कोल्ड मॉर्निंग में किस तरह से 1871 में जो जर्मन स्टेट प्रतिनिधि थे और पर्शिया के जो मिनिस्टर्स थे, उन लोगों ने ऑटो वॉन बिस्मार्क को गैदर करके ऑटोमन बिस्मार्क सहित पर्शिया के महत्वपूर्ण मंत्रियों की एक शीश महल में एक बैठक हुई थी। अनहीटेड हॉल जो ठंडा था शीशे का महल वर्सलीज में, और जिसमें क्या किया गया, काइजर विलियम प्रथम के अंडरशिप में जर्मनी साम्राज्य को, जर्मन को क्या किया गया, एक एम्पायर घोषित कर दिया, एक जर्मन इंटायर एम्पायर के रूप में डिक्लेयर किया गया। नेशन बिल्डिंग जो प्रोसेस थी, हम कह सकते हैं जर्मन में जो नेशन बिल्डिंग प्रोसेस थी, निर्माण प्रक्रिया, राष्ट्रीय निर्माण की जो प्रक्रिया थी जर्मनी के, had demonstrated to dominance of Prussian state power, यानी कि जर्मन में राष्ट्रीय निर्माण प्रक्रिया ने प्रसा राज्य की शक्ति के प्रभुत्व को दर्शाता था। देखिए प्रभाव जो प्रसा राज्य था उसकी शक्ति कितनी ज्यादा शक्तिशाली थी। नए राज्य ने, जो नया राज्य था, न्यू स्टेट स्ट्रॉन्ग एम्फेसिस, इसका बहुत ही ज्यादा हम कह सकते हैं कि जर्मनी की जो मुद्रा थी, द न्यू स्टेट स्ट्रॉन्ग एम्फेसिस पड़ा, इसका प्रभाव पड़ा मॉडर्नाइजिंग द करेंसी, यानी कि आधुनिक जो मुद्रा थी, बैंकिंग और करेंसी, लीगल जुडिशियल सिस्टम था जर्मनी में। Prussian measures and practical practices often became a model of the rest of Germany. और इस तरीके से हम कह सकते हैं कि किस तरह से नए राज्य ने जर्मनी की जो मुद्रा थी, जो नया राज्य था Prussian state power, new state पे ने क्या किया, ज़्यादा करेंसी को मॉडर्नाइज किया, बैंकिंग व्यवस्था, लीगल एंड जुडिशियल सिस्टम जो था, कानूनी और न्यायिक जो प्रक्रिया थी व्यवस्थाओं को आधुनिक पर बल दिया। और इस तरीके से हम देख सकते हैं किस तरह से वहाँ एकीकरण हुआ जर्मनी का। इटली यूनिफाइड की अगर हम बात करें, इटली का यूनिफिकेशन कैसे हुआ होगा? लाइक जर्मनी, जैसे जर्मनी था, जर्मनी की तरह Italy too had a long history of political fragmentation. तो इटली का भी हम कह सकते हैं कि अनेक वंशानुगत राज्य तथा वंशानुगत थे, पॉलिटिकल फ्रेगमेंटेशन हम कह सकते हैं, राजनीतिक विखंडन, फ्रेगमेंटेशन माने होता है विखंडन। तो इटली का भी क्या लंबा इतिहास रहा है कि इसका राजनीतिक विखंडन हुआ है, राजनीतिक रूप से टूटा था इटली भी। इटालियन वेर स्कैटर्ड ओवर, जो इटालियन थे, तो हमने ये देखा कि जर्मनी की तरह इटली में भी राजनीतिक विखंडन हुआ और इटली वेर स्कैटर्ड, और जो इटली थे जो उसका वंशानुगत हम कहें ओवर डायनेस्टिक स्टेट, इसके जो वंशानुगत राज्य थे और जो बहुराष्ट्रीय थे as well as a multinational Habsburg empire, यानी कि हैब्सबर्ग साम्राज्य में बिखरा हुआ था इटली। राजनीतिक विखंडन तो था ही, और जो इसके हम कह सकते हैं वंशानुगत राज्य भी थे, वंशों से चले आ रहे थे। During the middle of the multinational Habsburg empire, during middle of the nineteen century, अगर उन्नीसवीं शताब्दी के मध्य की बात करें तो Italy was divided into seven state. जो इटली था वो सात राज्यों में विभाजित था या सात राज्यों में बटा हुआ था, with only one Sardinia Piedmont, यानी कि जिनमें से केवल एक जो सार्डिनिया पीडमोंट था, इटालवी राजघराने का शासन था ये। इटालियन प्रिंसली हाउस यानी कि इटली के राजघराने का था ये सार्डिनिया पीडमोंट। और अगर हम बात करें नॉर्थ, जो उत्तरी भाग था इसका अंडर ऑस्ट्रियन हैब्सबर्ग के द्वारा अधिकृत किया गया था। उत्तरी भाग ऑस्ट्रिया जो हैब्सबर्गो था उसने अधिकृत किया था। और जो केंद्रीय भाग था central was ruled by pope, pope ने किया था अधिकृत। और जो साउथर्न भाग था इटली का under the domination of Bourbon king, वो एक हम कह सकते हैं कि स्पेन के बुर्बो राजाओं के अधीन था। जो स्पेन के थे बुर्बो राजा, उन्होंने कब्जा किया था इस। तो इस तरह से हमने देखा कि पूर्वी हो या पूर्वी हो या दक्षिणी हो या के सेंट्रल में हो तो हर जगह पर अलग अलग लोगों ने शासन किया हुआ था। Even the Italian language had not acquired यहाँ तक कि हम अगर बात करें, इटालवी भाषा ने भी सादा रूप हासिल नहीं किया था कि इटालवी भाषा किन किन इटली के जो सात राज्यों में विभाजित था कहाँ कहाँ बोली जाती होगी। And still had many regional and local variations और इनमें अभी भी बहुत सारी रीजनल लेवल पर इतनी वेरिएशंस विविधता देखने को मिलती थी। ड्यूरिंग द 1830 की अगर हम बात करें, याद रखिएगा जो नाम आने जा रहा है जोजेफ मैजिनी। जो जोजेफ मैजिनी था, Mazzini has sought to put together programme for unitary वो पूरे इटली को अलग अलग इटली एक होने के बावजूद भी अलग अलग प्रांत में अलग अलग व्यक्तियों के द्वारा जो शासन किया गया था, जोजेफ मैजिनी उसको यूनिफिकेशन करना चाहता था। ये जर्मनी में हुआ, प्रशा के द्वारा, प्रशा ने इसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। यूनिटरी इटालियन जो रिपब्लिक थे तो जोसेफ मैजिनी ने इटालवी गणराज्य के लिए एक कार्यक्रम प्रस्तुत किया। एक हम कह सकते हैं एक कोहेरेंट प्रोग्राम, एक सुविचारित जिसे हम कहते हैं, कोहेरेंट माने होता है सुविचारित। सुविचारित कार्यक्रम आयोजित किया इटली के, गणराज्य इटली के हम कह सकते हैं गणराज्य एकीकरण के लिए, गणराज्य इटली के एकीकरण के लिए। He had also formed a secret society called Young Italy. Joseph Mazzini ने एक गुप्त संस्था भी बनाई जिसका नाम क्या था, यंग इटली। यंग इटली नाम से उन्होंने एक संस्था बनाई। उसने for the dissemination of his goal, इसमें को क्या करना चाहता था, अपने उद्देश्य के प्रसार के लिए, अपने उद्देश्य का प्रसार करना चाहता था। Failure of revolutionary uprising both in 1831 and 1848 mean the mantle now fall in Sardinia Piedmont. यानी कि अगर हम बात करें 1831 और 1848 में जो क्रांतिकारी विद्रोह थे, यानी कि 1831-48 में mean the mantle now fell of the Sardinia Piedmont under it rule King Victor Emmanuel second to unify Italian state though war. इसका अर्थ है कि जो क्रांतिकारी विद्रोह की असफलता में युद्ध के जरिए इटालवी राज्यों को जोड़ने की जिम्मेदारी सार्डिनिया पीडमोंट के शासक विक्टर इमैनुअल द्वितीय पर आ गई थी। यानी कि जो क्रांतिकारी विद्रोह हो रहे थे, जो रिवॉल्यूशनरी रिवॉल्ट हो रहे थे, वो असफल हो गए थे। तो इसके जरिए जो इटालवी राज्य थे, जितने भी इटालवी राज्य थे, तो उसकी सारी जिम्मेदारी किस पर आ गई थी? वो सभी जिम्मेदारियां अगर हम देखें तो जिम्मेदारी सार्डिनिया पीडमोंट के शासक जो था विक्टर इम्यूनल सेकंड पर। विक्टर इम्यूनल सेकंड पर आ गई थी, जो कहाँ का शासक था? सार्डिनिया प्रीडोमन एक क्षेत्र था। Unify Italy state through the war. युद्ध के ज़रिए इस क्षेत्र में जो अगर हम बात करें, in the eye of ruling elites of the region, तो इस क्षेत्र में अगर हम बात करें, इस शासक जो अविभाजित वर्ग था, इलाइट वर्ग था, रीजन यूनिफाई इटली, जो इटली को क्या करना चाहता, एकीकृत करने का आंदोलन का नेतृत्व किया था। Italy offer then possibility of economic development. इस तरीके से हम कह सकते हैं कि वहाँ पर आर्थिक विकास चाहते थे वो, और राजनीतिक हम कह सकते हैं पॉलिटिकल डोमिनेंस, यानी कि राजनीतिक प्रभुत्व की संभावनाएँ उत्पन्न करना था। जो जो शासक थे इस क्षेत्र के शासक अभिजात वर्ग की नज़रों में एकीकृत इटली उनके लिए क्या था? अगर वो एकीकृत इटली करना चाहते थे, यानी कि इटली का यूनिफिकेशन करना चाहते थे, तो वहाँ तो पॉलिटिकल डेवलपमेंट होता है वहाँ पर इसका। तो जो चीफ मिनिस्टर्स थे काबूर, जो वहाँ का हम कह सकते हैं जो सेनापति था काबूर इटली का, तो काबूर ने क्या किया, led the movement to unify the regions. तो उसने एक मूवमेंट चलाया ताकि उन क्षेत्रों को एकीकृत किया जा सके। Italy was neither a revolutionary nor a democrat. पर अगर हम देखें इस तरीके से इटाली में, फ्रांस में सार्डिनिया प्रीडोमन की एक चतुर कूटनीतिक संधि को अगर हम देखें, उसने एक डाइक many wealthy and educated member जो थे, बहुत सारे अगर हम बात करें जो धनी थे और एजुकेटेड मेंबर थे इटालियन इटालियन के, ही स्पोक फ्रेंच। वो क्या करते थे, इटली की अपेक्षा फ्रांस से ज़्यादा अच्छी तरीके से बोलते थे। एजुकेटेड मेंबर जो थे वहाँ के धनी समाज जो था वो इटली की अपेक्षा फ्रांस अच्छी तरह से बोलता था। दो एक tactful diplomatic alliance and Franks engineered by Cavour Sardinian predominant. तो इस तरीके से हमने देखा इटालवी अभिजात वर्ग के तमाम अमीर और शिक्षित सदस्यों की तरह वह इटालवी भाषा से कई बेहतर फ्रेंच बोलते थे वो। और फ्रांस से सार्डिनिया प्रीडोमन की एक चतुर कूटनीतिक संधि जिसके पीछे काबूर का हाथ था से सार्डिनिया प्रीडोमन में उन्होंने क्या किया 1859 में ऑस्ट्रियाई बलों को हरा पाने में वो कामयाब हो गई थी। तो इस तरीके से हमने देखा कि अपार्ट फ्रॉम रेगुलर जो ट्रूप्स थी सेना, large number of arm volunteers थे अंडर द जो जोसेफ गारीबाल्डी के अंडर थी, उसने क्या किया था, फ्री, यानी कि हरा पाने में कामयाब रहे। और नियमित सैनिकों के अलावा जोसेफ गैरीबाल्डी के नेतृत्व में भारी संख्या में सशस्त्र सैनिकों ने इस युद्ध में हिस्सा लिया था। गेरीबाल जो गेरीबाल्डी था, जोसेफ गेरीबाल्डी के अंडर लीडरशिप में बहुत सारे सैनिकों ने इसमें हिस्सा लिया।
इन 1860 में the monarch into South Italy and kingdom of Two Sicilies and succeeded in winning the support of local peasants. तो अगर हम बात करें कि किस तरीके से 1861 में जो 1861 की अगर हम बात करें, जो विक्टर एमेनुअल सेकंड था, तो इसने क्या किया, द्वितीय को एकीकृत इटली का राजा घोषित किया गया। जो यूनाइटेड इटली किया गया उसका राजा घोषित कर दिया गया। However much of the Italian population, हालांकि जो इटालियन की जो जनसंख्या थी बहुत ज़्यादा, जिसमें among whom rates of illiteracy were very high, जिसमें निरक्षर लोगों का जो परसेंटेज था काफ़ी हाई था। Remain blissfully unaware of liberal nationalist ideology, जिसमें क्या था, अभी भी उदारवादी राष्ट्रीय विचारधारा से अनजान थे ये लोग। जो इटली के लोग थे, इटालियन पॉपुलेशन, वो अब वो लिटरेट तो थी नहीं, तो ब्लिसफुली अनअवेयर, वो अभी तक भी अनभिज्ञ थे। जो नेशनलिस्ट आइडियोलॉजी थी, उनकी विचारधारा थी आइडियोलॉजी, उससे अनजान थे, वो नहीं जानते थे। The peasants mass हुआ सपोर्ट गैरीबाल्डी। और इटालवी, हम अगर बात करें दक्षिण इटली में, अगर हम साउथ इटली की बात करें, साउथ इटली के जो किसान थे जिन्होंने गैरीबाल्डी का साथ दिया था इटली में, गैरी उन्होंने इटालिया के बारे में कभी सुना ही नहीं था और वे मानते थे कि जो ये उनका मानना था, नेवर इटालिया के बारे में कभी नहीं सुना था। And believed that La Talia was a Victor Emmanuel wife, और ला टालिया वो क्या थी, विक्टर एमेनुअल की पत्नी थी, उनका ये मानना था।